तो दोस्तों, एक और नया दिन और मैं Baljeet Parmar हाजिर हूँ एक नई कहानी, एक नया किस्सा लेकर। कांजूर विलेज, कांजूर गांव, अशोक नगर के साथ साथ अशोक जोशी की जो कहानी चल रही है पिछले दो तीन दिन से, उसको आगे बढ़ाते हैं। अशोक जोशी के साथ और कांजूर गांव का जिक्र, ये दो शख्स बड़े जो वहाँ के थे जोशी के अलावा, Maya Dolas और Dilip Buwa, इनकी कहानी के बगैर ये पूरी गांव की कहानी अधूरी रह जाती। बहुत सारे कांड इन दोनों ने किए जब अशोक जोशी जिंदा भी था और अशोक जोशी के मर्डर के बाद भी इन दोनों की जोड़ी ने बहुत कांड किए। उनमें से एक कांड मशहूर हुआ KEM कांड के नाम से। अब KEM एक बहुत बड़ा हॉस्पिटल है जिसका पूरा नाम है किंग एडवर्ड मेमोरियल हॉस्पिटल और ये परेल में है, मुंबई के परेल इलाके में। वहाँ पे बहुत बड़ा गोली कांड हुआ 1989 में और जिसके जिम्मेदार थे ये दोनों, Maya Dolas और Dilip Buwa। ये किस्सा आपने कभी सुना नहीं होगा, ना कहीं किसी ने बताया। अब जब हम कांजूर की स्टोरीज कर रहे थे तो वहीं के एक सोर्स ने हमें ये कहानी सुनाई जो बाद में मैंने अपने दूसरे अंडरवर्ल्ड के सोर्सर से कंफर्म की और आज आपको सुना रहे हैं। वो दौर था जब 1989 में अशोक जोशी के मर्डर के बाद एक बहुत बड़ी मुहिम मुंबई पुलिस ने चलाई थी। सब बदमाशों को पकड़ के, किसी के ऊपर एन एस ए, किसी के ऊपर कोई और कानून, ये लगा लगा के तभी टाडा भी शायद बन गया था। इनामदार साहब के टाइम पे 87 में शुरू हुई थी प्रोसेस, 89 में बन ही गया होगा। तो इन सख्त कानून के नीचे जब डिटेन करने लगे तो जितने नामचीन बदमाश थे सब अपने अपने अड्डे छोड़ के रूपोश हो गए। धारावी वाले ने कहीं और जाके शरण ले लिया, मोहम्मद अली रोड वाले, नागपाड़ा डोंगरी वाले शरण लेने मुंब्रा पहुंच गए, कोई थाना चला गया, कोई काशी मीरा, कोई मीरा रोड, कोई नवी मुंबई, कोई पूना, कोई नासिक, ऐसे बिखर गए सब। और कुछ लोग जो शहर छोड़ के नहीं जाना चाहते थे उन्होंने अपना एरिया बदल लिया। कांजूर मार्ग वाले दगड़ी चाल चले गए, दगड़ी वाले कांजूर मार्ग आ गए, प्रतीक्षा नगर वाले कहीं और चले गए। तो इस तरीके से एक भगदड़ मची हुई थी अंडरवर्ल्ड के कारिंदों में।
कोई भी बड़ा क्रिमिनल वो पुलिस के हवाले नहीं होना चाहता, क्योंकि अगर वो अंदर चला जाता है तो उसकी कमाई के रास्ते बंद हो जाते हैं। तभी मोबाइल फ़ोन का रिवाज नहीं था कि जेल में बैठ के आप मोबाइल से अपनी सल्तनत चलाते रहोगे, ये, ये सहूलत मुहैया नहीं थी। तो इन लोगों का बाहर रहना ज़रूरी होता था। तो अशोक जोशी के मर्डर के बाद जब छोटा राजन की पूरी टीम बीस बाईस लोग दुबई पहुंच गई और जो बाकी के क्रिमिनल थे उनकी धरपकड़ शुरू हुई, तो Maya Dolas और Dilip Buwa भी अंडरग्राउंड हो गए। अब इनकी वहाँ से जो पुरानी दुश्मनियाँ थी वो निकालनी शुरू की। काम तो कुछ करना है, हथियार जेब में है, चलाना है, और कुछ नहीं तो पुराने जो काम थे वो बजाने शुरू कर दो। अब बेसिकली Maya Dolas ये मझगांव एरिया का रहने वाला था। इसके माँ बाप पूरी फैमिली मझगांव में एक पुरानी बिल्डिंग में रहती थी और एक हैवी बरसात के सीज़न में बहुत ज़बरदस्त बरसात हुई तो उस बिल्डिंग में कुछ लीकेज हुई बड़े लेवल पे और क्रैक्स आने शुरू हो गए। तो वहाँ की जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है उनका एक डिपार्टमेंट है जहाँ डेंजरस बिल्डिंग में से निकाल के लोगों को सेफर जगह पे पहुँचाया जाता है ताकि अगर बिल्डिंग गिर जाए या कुछ हो जाए तो जान माल का नुकसान ना। उसी चक्कर में Maya Dolas की बिल्डिंग जिसमें और पैंतीस चालीस फैमिलीज रहती थी वो पूरी बिल्डिंग खाली करवा ली गई जो उसमें क्रैक्स आए। तो इन सब के सब लोगों को ट्रांजिट कैंप जो सबसे बड़ा उस ज़माने में मुंबई में था वो प्रतीक्षा नगर ट्रांजिट कैंप था। जो इनकी फैमिली को दूसरी फैमिलीज के साथ शिफ्ट कर दिया गया प्रतीक्षा नगर। तो उसी समय पे कुछ जो घर थे वो महाराष्ट्र हाउसिंग बोर्ड की एक कॉलोनी है रेलवे लाइन के साथ साथ, हार्बर लाइन जिसको कहते हैं, तो उसमें कुछ घर खाली पड़े थे। कुछ बड़ी फैमिलीज को उन घरों में एडजस्ट किया गया। बाकी लोगों को जो बैठी चाल जैसा सिस्टम होता है प्रतीक्षा नगर का ट्रांजिट कैंप का, प्रतीक्षा जो है वो ट्रांजिट कैंप की ही हिंदी मराठी में ट्रांसलेशन है, जहाँ आपको टेम्परेरी अकोमोडेशन दी जाती है। जब आपकी पुरानी बिल्डिंग ठीक हो जाती है या नई बना दी जाती हैं तो आपको वापस अपने घरों में भेज दिया जाता। तो Maya Dolas के प्रतीक्षा नगर आने के पहले वहाँ पे बहुत खतरनाक दादा हुआ करता था जिसका नाम था सतीश।
चारी, सतीश चाटी, ये नाम मैंने पहले सुना नहीं था। तो दो दिन पहले जब मेरे कांजूर के सोर्सेज ने ये बताया तो मैंने प्रतीक्षा नगर के हमारे पुराने कारपोरेटर कुछ और पुराने वहाँ पे उस एरिया में होटल बार चलाने वाले, एक वहाँ पे दारू की दुकान भी है बहुत फेमस, तो मैंने बहुत से लोगों के वहाँ पे एक हमारे पंजाबी फिल्मों के थिएटर के कलाकार भी रहते हैं, तो मैंने उनसे बात शुरू की दो दिन, उसके बाद पता चला कि जी इस नाम का सतीश चाटी नाम का एक खूंखार बदमाश उस ज़माने में रहा करता था। और जब माया डोलस नया नया रहने आया तो इसका वास्ता पड़ गया उस जो पहले से यहाँ रह रहा था सतीश चाटी के साथ। हालांकि माया डोलस जब मझगांव में था वहाँ भी इसके छोटे मोटे झगड़े होते रहते थे, लेकिन वो इतना बड़ा नाम चिन्ह नहीं हुआ था। वो सब तो बाद में जब परेल में घुसा, दाऊद के साथ काम करना शुरू किया, तो ये इनकी वहाँ चलती थी। ये बात एटी वन एटी टू के करीब की है जब माया डोलस प्रतीक्षा नगर में रहने गया और चाटी से वास्ता पड़ गया। उसके बाद चाटी से झगड़ा होने की वजह से तभी माया इतना स्ट्रांग नहीं था, तो वो अपने आप को बचाने के लिए उसके गैंग से साई कोलीवाड़ा एरिया प्रतीक्षा नगर छोड़ के कांजूर मार्ग में जाके पनाह ले लेता है इधर उधर घूमने के बाद। कहा यह भी जाता है कि वरदा राजन के कुछ लोगों ने उसको सलाह दी कि तुम कांजूर गांव में चले जाओ तो तुम्हारी जान बच सकती है, वहाँ घुसने की ये सतीश चाटी हिम्मत नहीं करेगा। तो उस अपने आप को चाटी से बचाने के लिए माया डोलस कांजूर मार्ग जाता है। वो कांजूर का रहने वाला नहीं था, वो तो मझगांव का रहने वाला था। तो वहाँ पे जाके उसने अपने आप को सेफ पाया। लेकिन उसके बाद जो उसका अशोक जोशी के साथ काम करते हुए जो नाम बना, जो काम बजाए उसने, उसके चलते चलते उसकी और Dilip Buwa की जोड़ी एक खतरनाक ड्यू के तौर पे सामने आई। कहते हैं ना शिकारी, the hounds travelled in pairs. शिकारी जो होते हैं वो हमेशा, जानवर हो या आदमी हो, वो पेयर में काम करते हैं, दो जन होते हैं, अकेला शिकारी कभी जंगल में नहीं जाता। इसी तरह शिकारी कुत्ते जो होते हैं, अकेला कुत्ता शिकार नहीं करता, वो दो को छोड़ा जाता है एक पकड़ने के लिए, खरगोश को पकड़ने के लिए। तो ये पुरानी कहावत है।
इधर सतीश चाटी का गैंग बढ़ता गया, उसके साथ साथ उसने परेल एरिया में, दादर एरिया में अमर नायक के साथ लिंक बनाए और साथ के साथ पुराने जो लोग थे, भगवती लोग इस किस्म के परेल के, उनसे। और उन्हीं दिनों वहाँ पे एक लोकल दादा था, बहुत बड़ा बदमाश नहीं तो उसका नाम था दीपक अंबेकर। अब ये दीपक Deepak Ambelar एक छोटे से मोहल्ले में, गली में, एरिया में क्लब चलाता था और अच्छा खासा पैसा उसने कमा के रखा था और सबसे बना के रखता था। और बहुत शौकीन आदमी भी था, कपड़े वपड़े अच्छे पहनना। और पैसा होता है तो कपड़े जूते भी अच्छे आ जाते हैं, तो वो अपने एरिए में, परेल में काफ़ी नाम पैसा कमा के बैठा था। तो अब ये सतीश चाटी की दोस्ती उसके साथ हो जाती। और जब एटी सेवन एटी एट में वरदराजन मुदलियार की डेथ भी एटी एट में होती, जब मुंबई पुलिस का पूरा जोर लगा हुआ था वरदा और उसके साथियों को ख़त्म करने का, तो उसकी चपेट में कहीं सतीश चाटी भी आ गया। उसको भी प्रतीक्षा नगर छोड़ के भागना पड़ा और उसने जाके शरण ली परेल में Deepak Ambelar के पास। और वहीं पे पच्चीस तीस लड़कों का बैठना उठना, खाना पीना और रात को सो जाना, क्योंकि लोकल दादा की अपने लोकल पुलिस स्टेशन में के साथ अच्छी दोस्ती होती है। हफ्ता दिया जाता है रेगुलर और पुलिस वाले उनके खिलाफ एक्शन नहीं लेते, लेते भी हैं तो पहले बता देते हैं कि आज रात को हम रेड करने आएंगे तो ज़रा खबरदार रहना। तो इसलिए दूसरे इलाकों से भागे हुए लोग ऐसे लोगों के पास शरण लेते थे। ये पुराना मुंबई का एक असूल है, उसको टेक कहते हैं, T E K, tek. Tek mean temporary ठिकाना, या जैसे नॉर्थ इंडिया में कह देते हैं ठहर या ठहर, इस तरह से मुंबई की भाषा में उसको टेक कहते हैं। तो बहुत सारे टेक इलाके मुंबई में थे, जैसे मैंने पहले कहा कांजरवार वालों की टेक दगड़ी चाल होती थी, दगड़ी चाल की टेक कांजर मार्ग होती थी, या छोटा राजन का एरिया तिलक नगर, वो एक अपने किस्म की टेक थी। अगरीपाड़ा टेक थी बहुत बड़ी, यहाँ पे भाई ठाकर के बंदे वसई बरार से आके शरण लेते थे, वो ठाकर टेक कहते थे। तो इस तरीके से इस सतीश चाटी ने दीपक के पास टेप ले ली और इस बात की खबर Maya Dolas और Dilip Buwa को लग जाती है कि वो प्रतीक्षा नगर छोड़ के भाग के वरदराजन मुदलियार अब इस दुनिया में नहीं है, उसका गैंग तकरीबन ख़त्म हो चुका है। तो अब अच्छा मौका है सतीश चाटी से बदला लेने का। तो ये लोग अपने कांजूर के पुराने लड़के इकट्ठे करके एक रैकी की टीम बनाते हैं कि परेल जाके पता करो वो शख्स कहाँ रहता है, कहाँ जाता है, कहाँ आता है, उसका हिसाब, पुराना हिसाब चुकता करना। तो पूरी टीम लड़कों की सात आठ लड़के कांजूर से गए जो उनके टच में थे अभी तक। उन्होंने खबर ला के दी कि बहुत अच्छा मौका है हाथ में। Maya Dolas को बताया। पता चला कि Deepak Ambelar का एक्सीडेंट होता है और उसके टांग में ज़बरदस्त चोट आती है, ऑपरेशन करना पड़ता है और उसको KEM hospital के सर्जरी वार्ड में रखा जाता है, जहाँ ऑपरेशन के बाद पेशेंट को रखा जाता है। उठ के चल नहीं सकता क्योंकि पाँव का, टांग का ऑपरेशन हुआ है। तो अपनी चारपाई पे सेकंड फ्लोर पे वो वार्ड था। जे जे हॉस्पिटल का शूट आउट आपने देखा होगा, सुना होगा। कुछ उससे मिलता जुलता कांड इन लोगों ने 1989 में कर दिया था, Maya Dolas और Dilip Buwa और उनके छह साथियों ने। तो पता चला कि ये आदमी शाम को जब पेशेंट्स का मिलने का टाइम होता है तीन बजे से पाँच बजे तक, तो दो घंटे ये सतीश चाटी अपने दोस्त दीपक को KEM hospital के सेकंड फ्लोर के वार्ड में मिलने जाता। तो ये लोगों ने फील्डिंग लगा के रखी कि ये रास्ता है उसके घर से यहाँ आने का, दीपक के घर से हॉस्पिटल आने का, और वहाँ पे फील्डिंग लगा के रखी कि आज उसको नहीं छोड़ेंगे। तो अचानक पता चला कि वो तो दूसरे रास्ते से, KEM के कई गेट हैं, तो दूसरे रास्ते से कहीं वो तो वार्ड में पहुँच चुका है। तो एक वो वार्ड के बाहर भी इन्होंने अपना एक रैकी वाला बंदा खड़ा किया था, उसने भाग के आके बताया कि भाई वो तो ऊपर पहुंचा हुआ है वार्ड में, दीपक के साथ बात कर रहा है स्टूल पे बैठकर। ये सब लोग भागते हैं सेकंड फ्लोर पे, अपने तरीके से किसी को शक नहीं हो। लेकिन ये आदमी को पता नहीं, कुछ सिक्स सेंस कहो या उसको कुछ शक हुआ, क्या हुआ।
ये वहाँ से निकल के दूसरे गेट से, बहुत से रास्ते हैं वहाँ, बहुत लंबे लंबे बरामदे हैं, कमरे बहुत हैं, बहुत बड़ा हॉस्पिटल है, अंग्रेज़ों के ज़माने का बना, बहुत खुला डुला, वेरी स्पेशियस। तो वहाँ से गोल हो जाता है और जब तक ये लोग पहुँचते हैं तो सामने से गोलियाँ चलनी शुरू होती हैं। गोली चलाते हैं, इनको पता नहीं था कि वो भाग गया, लेकिन वो थोड़ा दूर था, दूसरे छोर पे पहुँच गया था बरामदे के। तो उसको देखा गया तो इन्होंने गोलियाँ चलानी शुरू कर दी। वहाँ बहुत सारी गोलियाँ चली, उसने भी अपना हथियार निकाल के सतीश चाटी ने गोलियाँ चलाई, लेकिन गोलियाँ चलाते चलाते वो पीछे वाली सीढ़ियाँ उतर के वो कई दिनों से आ रहा था हॉस्पिटल में, सब रास्ते उसको मालूम पड़ गए थे, वो निकल जाता है। लेकिन माया डोलस गुस्से में था। उसके दो कारण थे। एक तो उसके खबरियों ने उसको जो रेकी करने वाले थे बराबर ख्याल नहीं रखा, और दूसरा वो दुश्मन जिसके लिए इतना बड़ा रिस्क उसने लिया वो उसके हाथों से निकल के भाग के चला गया। अब हॉस्पिटल में ज़्यादा रिस्क लेके अंदर तो गोलियां नहीं भी चला जा चलाई जा सकती, तो उसने अपना पूरा गुस्सा बेड पे लेटे हुए उस दीपक अंबेकर पे निकाला। पांच छः गोलियां उसको हॉस्पिटल के बिस्तर पे लेटे हुए इंजर्ड मरीज को मार दिया और उसके बाद वहाँ से निकल जाता है। पूरे इलाके में दहशत, हॉस्पिटल में चली गोलियां और काम माया डोलस का, जिसको उस एरिया में कोई जानता नहीं था। लड़के सब कांजुर के, उनको कोई पहचानता नहीं। अब बड़ी मुश्किल हो गई पुलिस के लिए कि ये हो कौन सकते हैं लोग। बहुत दिनों के बाद उस आदमी ने, सतीश चाटी ने, अपने खबरियों के थ्रू क्राइम ब्रांच को ये खबर भेजी कि वो गोली चलाने वाले और कोई नहीं, माया डोलस और Dilip Buwa थे। लेकिन वो लड़के जो कांजुर के थे वो सब के सब इधर उधर हो गए। एक आदमी जिसका इस लड़ाई में कोई लेना देना नहीं था, जिसको माया डोलस या Dilip Buwa जानते तक नहीं थे कि ये आदमी है कौन, उसको सिर्फ इसलिए मार दिया कि उसने उनके दुश्मन को पनाह दी थी। तो ये अंडरवर्ल्ड के अजीबो गरीब किस्से। और उसके बाद ये लोग फिर परा हाथ नहीं आते। वहाँ से भाग के ये लोग भाई ठाकुर के एरिया में वसई विरार जाके शरण लेते हैं और वहाँ से दाऊद के एक सोने की कंसाइनमेंट लूट लेते हैं।
बड़ी हिम्मत की बात थी। दाऊद इब्राहिम का सोना लूटना, भाई ठाकरे के इलाके में जाके लूटना, और वहाँ से इनकी दुश्मनी शुरू होती है। तो Deepak Ambelar की मौत के बाद जो Maya Dolas का और Dilip Buwa का भागना शुरू हुआ, कैट एंड माउस गेम शुरू हुई, पुलिस पीछे पीछे और ये दोनों आगे आगे, उसका अंत आके होता है लोखंडवाला की उस बिल्डिंग में जहां इनका एनकाउंटर किया जाता। तो दोस्तों, ये कहानियाँ अंडरवर्ल्ड की बहुत अजीब हो गई। मैंने भी ये किस्सा कभी नहीं सुना था, लेकिन अब जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे बहुत सारे किस्से उस गांव के आए। अब एक एक करके आपको दो दो करके कल फिर इस सीरीज़ को चालू रखेंगे, जारी रखेंगे। और तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।